Ajay Devgan एक बहुत ही मशहूर नाम है। इस नाम से भारत का हर शख्स परिचित है। इन्होंने विभिन्न हिंदी फिल्मों में अपने अभिनय के साथ साथ निर्माण और निर्देशन के क्षेत्र में भी बहुत ख्याति बटोरी है। अजय ने अब तक हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में लगभग 100 से भी अधिक फिल्मों में काम किया है। अपने काम के जरिए इन्होंने कई अवार्ड्स भी जीते हैं, जिसमें Filmfare award, national film award आदि शामिल है। इन्हें मिलने वाले अवार्ड्स में अब तक सबसे बड़ा सम्मान पद्मश्री है, जिसे भारत सरकार द्वारा इन्हें साल 2016 में दिया गया था। नाम अजय देवगन, असली नाम विशाल वीरू देवगन, व्यवसाय अभिनेता, निर्माता, निर्देशक, कुल संपत्ति 35 मिलियन डॉलर, जन्म तारीख 2 अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर, उम्र 48 साल, जन्मस्थान मुंबई, नागरिकता भारतीय, school Silver Beach High School, college Mithibai college, शिक्षा ग्रेजुएशन, पिता का नाम वीरू देवगन, मां का नाम वीणा देवगन, भाई अनिल देवगन, बहन नीलम गांधी, मैरिटल स्टेटस विवाहित, पत्नी का नाम काजोल, गर्लफ्रेंड रवीना टंडन, करिश्मा कपूर। अजय का लुक लंबाई 5 फीट 10 इंच, वजन 78 किलोग्राम, बॉडी साइज, बालों का कलर काला, आंखों का कलर काला। Debut information Bollywood debut film अभिनेता के तौर पर फूल और कांटे, डेब्यू फिल्म निर्माता के तौर पर राजू चाचा। पसंद और नापसंद, पसंदीदा खाना चिकन, फिश करी और चावल, पसंदीदा अभिनेता एल पसीनो अमिताभ बच्चन, पसंदीदा अभिनेत्री मधुबाला, पसंदीदा खेल क्रिकेट। अजय देवगन फिलहाल मुंबई में रहते हैं, परंतु यह मूलतः अमृतसर पंजाब के रहने वाले हैं और एक पंजाबी परिवार से आते हैं। इनका जन्म 2 अप्रैल साल उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ है और इनका बचपन का नाम विशाल देवगन था। अजय के पिता वीरू देवगन है, जो कि हिंदी फिल्मों में स्टंट कोरियोग्राफर थे और इनकी मां वीणा एक फिल्म निर्माता थी। अजय के भाई अनिल देवगन भी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री से ताल्लुक रखते हैं और वे एक फिल्म निर्माता और स्क्रिप्ट राइटर है। इसके अलावा इनके परिवार में इनकी एक बहन भी है, जिनका नाम नीलम गांधी है। अजय के पिता का सपना शुरुआत से ही उन्हें अभिनेता बनाने का था। उन्होंने खुद फिल्म इंडस्ट्री में कई वर्ष प्रयत्न किया और फिर अभिनेता बनने का सपना छोड़ स्टंट कोरियोग्राफर बने और फिर इन्होंने लगभग 80 फिल्मों में स्टंट कोरियोग्राफी की। इस प्रकार अजय के मन में भी बचपन से यह निर्णय होगा कि उन्हें फिल्म अभिनेता ही बनना है, परंतु इन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई Silver Beach High School, Silver Beach High School से की और फिर आगे की शिक्षा मिठीबाई कॉलेज से पूरी की। साल उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्म गुंडाराज के दौरान अजय का आकर्षण इनकी पत्नी काजोल के साथ हुआ।
इसी के बाद से इन दोनों के अफेयर्स की खबरें मीडिया में आने लगी, परंतु दोनों के विपरीत स्वभाव के कारण मीडिया ने इन्हें राइट कपल करार नहीं किया। साल 1999 में इन्होंने सभी को गलत साबित कर 24 फरवरी के दिन महाराष्ट्रियन रीति रिवाज के साथ अपना विवाह देवगन हाउस में संपन्न किया। आज यह बॉलीवुड की सफल शादियों की श्रेणी में से एक है। इनके विवाह को 19 साल हो चुके हैं और इनके दो बच्चे भी हैं। इनके बच्चों के नाम न्यासा और युग है। अजय ने एक अभिनेता के रूप में अपने फिल्मी सफर की शुरुआत साल उन्नीस सौ इक्यानवे में की। इनकी पहली फिल्म फूल और कांटे थी और इसके लिए इन्होंने फिल्म फेयर अवार्ड भी प्राप्त किया। इस फिल्म में अजय ने उनके पिता की खूबियों को प्रदर्शित किया और इस फिल्म में इन्होंने दो बाइक पर बैलेंस बनाकर स्टंट का प्रदर्शन किया। इसके बाद इनकी अगली फिल्म करिश्मा कपूर के साथ जिगर थी। यह फिल्म भी एक हिट फिल्म साबित हुई और इसने उस समय बॉक्स ऑफिस पर सात करोड़ का कारोबार किया था। इस प्रकार अजय ने अन्य प्रसिद्ध अभिनेताओं के विपरीत शुरुआत से ही अपना कब्जा बॉक्स ऑफिस पर जमा लिया था। इसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में अजय देवगन ने दिल है बेताब, दिव्य शक्ति, संग्राम और एक ही रास्ता और धनवान जैसी सफल फिल्मों में काम किया। और फिर उन्नीस सौ चौरानवे में इनकी दो बहुत ही चर्चित फिल्में सुहाग और विजयपथ आई। विजयपथ उस साल की सबसे बड़ी सुपरहिट रही थी। साल उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने नाजायज, हलचल, गुंडाराज और हकीकत जैसी फिल्मों में काम किया। इस वर्ष तब्बू के साथ बनी फिल्म हकीकत उस साल की सबसे बड़ी हिट फिल्म रही थी। इसके बाद अगले वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में इन्होंने फिल्म जंग, जान और दिलजले में काम किया। फिल्म दिलजले में इन्होंने एक आतंकवादी की भूमिका निभाई थी, जो कि अब तक के करियर का सबसे अलग पहलू था। इसके बाद अजय अपनी राह पर बढ़ते चले गए और जख्म, हम दिल दे चुके सनम, प्यार तो होना ही था, मेजर साहब, गैर, दिल क्या करे, हिंदुस्तान की कसम जैसी सफल फिल्मों की लाइन लगा दी। साल 2000 में इनकी फिल्म ये रास्ते हैं प्यार के रिलीज हुई और साल 2003 में इन्होंने गंगाजल में काम किया। इसमें इनका अभिनय बहुत ही यादगार और प्रशंसनीय था। गंगाजल के बाद once upon a time in Mumbai, Singham, Raajneeti, Singham return और दृश्यम इनकी ऑल टाइम फेवरेट मूवीज में से एक है। इन्हीं फिल्मों ने इन्हें नई पहचान भी दिलाई। इनकी हाल में आई फिल्म रेड भी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन कर रही है।
इस प्रकार फूल और कांटे से लेकर रेड तक हमने इनके कई किरदार देखे। इन्होंने कॉमेडी, एक्शन, सीरियस हर रोल को बखूबी निभाया है। एक फूल और कांटे दिनेश पटेल, कुकू कोहली, अजय देवगन, मधु दो जिगर फरोगुए, फैरोग सिद्दीकी, सलीम अख्तर, अजय देवगन, करिश्मा कपूर तीन दिलवाले, परमजीत बावेजा, हैरी बावेजा, अजय देवगन, सुनील शेट्टी, रवीना टंडन चार दिलजले, परमजीत बावेजा, हैरी बावेजा, अजय देवगन, सोनाली बेंद्रे, मधु पाँच हम दिल दे चुके सनम, संजय लीला भंसाली, संजय लीला भंसाली, अजय देवगन, सलमान खान, ऐश्वर्या रॉय बच्चन छह प्यार तो होना ही था, गोवर्धन तनवानी, अनीस बज़मी, अजय देवगन, काजोल सात सिंघम, महेश रामनाथन, रिलायंस एंटरटेनमेंट, रोहित शेट्टी, अजय देवगन, काजल अग्रवाल आठ बोल बच्चन, अजय देवगन, धिल्लिन धिलिन मेहता, रोहित शेट्टी, अजय देवगन, अभिषेक बच्चन, प्राची देसाई, आसीन नौ सन ऑफ सरदार, अजय देवगन, अश्विनी धीर, अजय देवगन, जूही चावला, सोनाक्षी सिन्हा, सलमान खान, संजय दत्त दस सिंघम रिटर्न, अजय देवगन, रोहित शेट्टी, रोहित शेट्टी, अजय देवगन, करीना कपूर। अपनी शादी के अगले वर्ष साल 2000 में अजय देवगन ने फिल्म निर्माण के क्षेत्र में कदम रखा। इनकी प्रोडक्शन कंपनी का नाम अजय देवगन फिल्म्स है। इनके प्रोडक्शन हाउस की पहली फिल्म राजू चाचा थी, जिसमें मुख्य किरदार में ये स्वयं और इनकी पत्नी काजोल थे। इसके बाद साल 2008 में इन्होंने निर्देशक के रूप में अपने आप को स्थापित किया और अपनी पहली फिल्म यूमी और हम बनाई। इस फिल्म में ये सह निर्माता भी थे और यह एक इमोशन लव स्टोरी थी। इसके बाद इन्होंने साल 2012 में रोहित शेट्टी के निर्देशन में एक सह निर्माता के रूप में फिल्म बोल बच्चन बनाई। यह फिल्म बॉलीवुड की सफल फिल्मों में से एक है, जिसने साल 2012 में एक सौ अट्ठावन करोड़ का व्यापार किया था। इन्होंने साल 2012 में ही फिल्म सन ऑफ सरदार का भी निर्देशन किया और इसमें मुख्य भूमिका भी निभाई। यह फिल्म भी सफल रही और इसने 150 करोड़ का व्यापार किया। इसी साल 2018 में इन्होंने एक मराठी फिल्म आपला मानुष का भी निर्माण किया। इस फिल्म का निर्देशन सतीश रजवाड़े ने किया और इसमें मुख्य भूमिका नाना पाटेकर, इरावती हर्षे और सुमित राघवन ने निभाई है। अजय देवगन ने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में इंडस्ट्री में आते से अपनी पहली फिल्म फूल और कांटे के लिए बेस्ट एक्टर डेब्यू के लिए फिल्म फेयर अवार्ड जीत लिया था। इस प्रकार मात्र 21 वर्ष की उम्र में यह उनका पहला अवार्ड था और इसके बाद यह सिलसिला बढ़ता चला गया और अजय की लिस्ट में अवार्ड्स शामिल होते चले गए। इन्हें भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से भी नवाजा गया है।
यह आज तक कुल पैंसठ बार विभिन्न अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट हो चुके हैं, जिनमें से इन्होंने साठ अवार्ड्स को जीता है। बॉलीवुड में हर शख्स के जीवन में कोई ना कोई विवाद अवश्य जुड़ा होता है, जिसमें से कुछ सही होते हैं और कुछ महज मीडिया द्वारा बनाए गए कुछ मुद्दे। इसी प्रकार अजय देवगन के जीवन से भी कुछ विवाद जुड़े हुए हैं, जिनकी जानकारी हम नीचे आपको दे रहे हैं। अजय की शादी से पूर्व नब्बे के दशक में अजय और रवीना के बीच कुछ विवाद सामने आए थे। इस समय अजय करिश्मा कपूर के साथ रिलेशन में थे और रवीना ने उन पर धोखा देने का आरोप लगाया था। इनका यह विवाद बहुत चर्चा में रहा था। अजय ने उस समय कहा था कि उनका रवीना के साथ कोई रिलेशन नहीं था और उन्हें मनोचिकित्सक की जरूरत है। इसी सिलसिले में अजय ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि रवीना को उनके द्वारा लिखे गए खतों को सामने लाना चाहिए, वे भी पढ़ना चाहते हैं कि उन काल्पनिक खतों में क्या बातें लिखी गई हैं। उन्होंने यह भी कहा था कि रवीना के द्वारा उनके नाम का उपयोग पब्लिसिटी पाने के लिए किया जा रहा है और उनके द्वारा किया गया आत्महत्या का प्रयास भी मात्र पब्लिसिटी पाने का एक जरिया है। साल 2009 में प्रोड्यूसर करण रामसे ने इन पर इनकी फिल्म ऑल the best की स्क्रिप्ट के लिए कॉपीराइट का केस फाइल किया था। इस केस का फैसला भी करण के पक्ष में आया था, परंतु बाद में अजय की कंपनी ने यह साबित किया कि उनकी film English film Right Bed Wrong Husband की ऑफिशियल रीमेक है। इनकी फिल्म सन ऑफ सरदार के लिए ह्यूमन राइट्स एक्टिविटीज नवकिरण ने फिल्म के कुछ दृश्यों को लेकर इनके खिलाफ केस फाइल किया था। बाद में अजय ने फिल्म में इनके हिसाब से कुछ परिवर्तन किए थे। इनकी फिल्म सन ऑफ सरदार और यश राज फिल्म्स की फिल्म जब तक है जान की रिलीज डेट सेम थी। इस समय अजय ने यश राज फिल्म के खिलाफ डिस्ट्रीब्यूटर को उनकी फिल्म को ज्यादा स्क्रीन देने के लिए मैनिपुलेशन का आरोप लगाया था और इन्होंने यश राज फिल्म्स के खिलाफ ऑफिशियल शिकायत भी दर्ज करवाई थी। हमारे पसंदीदा अभिनेता, अभिनेत्री या खिलाड़ियों किसी के भी जीवन से जुड़ी इंटरेस्टिंग बातों को जानने में हमें बड़ा मजा आता है। इसलिए आज हम आपको अजय देवगन से जुड़ी कुछ ऐसी बातों से परिचित करवा रहे हैं जो आपने पहले शायद ही कभी सुनी होगी। फूल और कांटे से कहीं पहले साल 1985 में अजय ने अपनी एंट्री बॉलीवुड में दर्ज करवा दी थी। इस समय इन्होंने प्यारी बहना नामक फिल्म में काम किया था। इन्होंने इस फिल्म में मिथुन चक्रवर्ती के बचपन का किरदार निभाया था। अजय देवगन को राकेश रोशन की फिल्म करण अर्जुन में सलमान की जगह चुना गया था और इन्हें डर फिल्म में शाहरुख की जगह भी काम करने का मौका मिला था।
परंतु वे किन्हीं कारणों से इन पिक्चर्स में काम नहीं कर पाए थे। अजय को संजय लीला भंसाली की फिल्म के लिए बाजीराव का किरदार रणवीर से पहले ऑफर किया गया था, परंतु समय और फीस के चलते वे इस फिल्म में काम नहीं कर पाए थे। अजय ने इस फिल्म के लिए संजय को 200 दिनों का टाइम दिया था, जो काफी नहीं था। इसके अलावा वे खुद के प्रोडक्शन हाउस की फिल्म शिवाय में भी काम करना चाहते थे। अजय ने अपने किसी इंटरव्यू में कहा था कि जब वे पहली बार काजोल से मिले थे तो वे उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। उन्होंने बताया कि हम लोग हलचल की शूटिंग से पहले एक बार मिले थे और मैं उनसे मिलने के लिए जरा भी उत्सुक नहीं था। इसके अलावा उन्होंने कहा, काजोल पहली मुलाकात में जोर से और ज्यादा बातें करने वाली एक घमंडी लड़की नजर आई थी और हमारी पर्सनालिटी भी एक दूसरे से बिल्कुल विपरीत है, परंतु बाद में वे एक दूसरे को पसंद करने लगे। अजय और काजोल में से काजोल को खाना बनाना बिल्कुल नहीं आता, वही अजय एक बहुत अच्छे कुक है। यह बात काजोल ने कपिल शर्मा के शो में कही थी। उन्होंने इस समय यह भी बताया था कि अजय ने उनकी शादी के बाद दो महीने का लंबा हनीमून प्लान किया था, परंतु काजोल को होम सिकनेस फील होने लगी और वे एक महीने में ही वापस लौट आए थे। अजय स्मोकिंग और ड्रिंकिंग दोनों का शौक रखते हैं। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि एक बार उन्होंने स्मोकिंग के लिए सलमान के साथ पूरा कंपार्टमेंट बुक करवाया था ताकि उन्हें कोई पकड़ ना सके। साल 2009 में अजय ने अपने सरनेम की स्पेलिंग ज्योतिष के हिसाब से देवगन से बदलकर देवगन कर ली है और ये भगवान शिव में विश्वास रखते हैं और इन्होंने इनका टेटू अपने सीने पर गुदवाया हुआ है। यह भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट करते हैं और उसके स्टार प्रचारक भी है। इसी के साथ यह बॉलीवुड के पहले ऐसे स्टार हैं जिनके पास स्वयं का प्राइवेट जेट है। इन्होंने अपनी फिल्म एक्शन जैक्सन के लिए 17 किलो वजन घटाया था। ये जूतों के बहुत शौकीन है और इनके पास जूतों का बहुत बड़ा कलेक्शन भी है। कहा जाता है कि इनके पास लगभग 300 जोड़ी जूतों का कलेक्शन है।